पहले T20 मुकाबले में बुरी तरह से हार मिलने के बाद दूसरे T20 मुकाबले में भारत की टीम ने जिमबाबवे की टीम से बदला लेते हुए उन्हें 24 घंटों के अंदर ही हार सौब दी जिसके बाद जिमबाबवे के कपतान सिकंदर रजा बोखला गए और भारती टीम पर लिंक मिल जाएगा दोस्तो आज भारत और जिम्बाबवे के बीच दूसरा T20 मुकाबला खेला गया पहले T20 में हर मिलने के बाद आज शुबमन गिल ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया और शुबमन गिल कुछ कमाल नहीं कर पाए और दूसरे ही ओवर म चार गेंदों में सिर्फ दो रन बना कर चलते बने लेकिन इसके बाद हमने अभिशेक शर्मा का तूफान देखा वही अभिशेक शर्मा जो अपने पहले मैच में खाता भी नहीं खोल सके उन्होंने इस मैच में पिछले मैच का भी कसर नहीं छोड़ा और जिम्बाबवे क गेंद बाजों की कमर ही तोड़ दी थी रूतुरज गाइकवाड ने भी उनका अच्छा साथ दिया रीतुराज सूज बूज से बल्ले बाजी कर रहे थे तो वही अभिशेक हर ओवर में आक्रमक अंदाज में बल्ले बाजी करते हुए बाउंडरी बटोर रहे थे इसके बाद जब रिंकु सिंग मैदान में आए तो उन्होंने भी वैसी ही बल्ले बाजी की जिसके लिए उन्हें जाना जाता है तबाड तोड अंदाज में गैकवाड और रिंकु ने बल्ले बाजी करते हुए भारत के स्कोर को 20 ओवेरों में 234 तक पाहुचने में सफल रहे जहां गैकवाड ने 47 गेंदों में 77 रंस बनाए तो वही रिंकु ने 22 गेंदों में 48 रं बनाए इसके बाद जिंबाबवे की टीम जब स्कोर को चेस करने उतरे तो मुकेश कुमार ने पहले ही ओवर में इनोसेंट काया को चलता कर भारत को पहली सफलता दिलाई इसके बाद वैसली मधिवीर और ब्रायन बैनेट ने 30 रंों की पार्टनर्शिप जरूर बना ली थी लेकिन इसके बाद भारत ये गेंद बाजों ने उन्हें मैच में वापसी करने का कोई मौका ही नहीं दिया और एक के बाद एक विकेट लेते चले गए सिर्फ 73 के स्कोर पर ही भारत ने उनके 6 बल्ले बाजों को पविलियन भेज दिया था और यहां से भारत बड़े ही आसानी से मैच जीत गई वही दोस्तों दूसरे T20 मुकाबले में भारत ये टीम से हार मिलने के बाद जब सिकंदर से रजा इस हार का कारण पूछा गया तो रजा ने चौका देनी वाली बात कही सिकंदर रजा ने इंटर्वियू में बात करते हुए कहा कि अगर आज हम ये मैच हारे है तो इसमें हमारी ही गलती है भारत को पहले T20 में एक तरफा अंदाज में हराने के बाद हमें लगा कि हम इस टीम को अगले मुकाबले में भी बढ़े ही आसानी से हरा देंगे क्योंकि इस टीम में विराट, रोहित, हार्दिक जैसे बड़े प्लेयर्स नहीं खेल रहे थे हम कॉन्फिडेंट होने के बजाए ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे और हमने इस टीम को हलके में ले लिया और वही हमारी गलती थी इस भारतिय टीम में भले ही सीनियर खिलाडी नहीं खेल रहे हैं लेकिन ये युवा खिलाडी भी किसी से कम नहीं है पिछले मैच में अभिशेक शर्मा को हमने डक पर चलता किया था लेकिन आज उन्होंने हमें पूरी तरह से धो डाला जैसे वो IPL में बाकी टीमों को धोते थे हालांकि हमारे पास उनका विकेट लेने का मौका आया था लेकिन आज हमारी फील्डिंग भी बेहद ही घटिया थी और अभिशेक ने इसका अच्छा फाइदा उठा कर शतक जड़ दिया अभिशेक ही शुरुआत में मैच को हमसे दूर ले गए इसके बाद रिंकू और गाइक वाड भी पीछे नहीं हटे उन दोनों ने भी हमें बुरी तरह से धो डाला जब हमें 200 पाइटीस का लक्ष्य मिला था हम मैच वही हार गए थे क्योंकि इतना बड़ा स्कोर चेस हमने कभी किया ही नहीं उपर से भारत की गेंदबाजी भी तगड़ी है और ये तो अभी के समय में T20 क्रिकेट के वर्ल्ड चैंपियन है हालांकि ये वो टीम नहीं है लेकिन ये टीम भी किसी से कम नहीं है अब बचे हुए तीन मैच में हमारे पास मौका है कि हम सिरीज जीत सके कोशिश तो यही है कि हम भारत के खिलाफ सिरीज जीत जाए दोस्तों आपकी राय में भारत के इस जीत का असली हीरो कौन है हमें कमेंट कर जरूर बताएं बाइस गेंदो में 48 रंट ठोकने के बाद रिंकू सिंह ने दिया चौकाने वाला बयान दिये रिंकू सिंह ने बात करते हुए कहा कि मैं बेहद ही खुश हूँ कि मैं आज बल्ले से टीम के जीत में योगदान दे सका पहले टी-20 में शर्मनाक हार के बाद पूरी टीम और मैं काफी ज्यादा मायूस थे लेकिन आज इस जीत ने मुझे काफी मोटिवेट किया लेकिन उसके बावजूद मुझे टीम में जगह नहीं मिली वर्ल्ड कप में खेल कर टीम को ट्रॉफी जिताने का मेरा बोहत बड़ा सपना था लेकिन वो हो ना सका इस बात ने मुझे काफी ज्यादा सेट बैक दिया था हालांकि हम वर्ल्ड कप जरूर जीत गए लेकिन में भी उस टीम में शामिल होना चाहता था ताकि में भी एक वर्ल्ड चैंपियन कहला सकूँ आज शायद मेरी ये बल्ले बाजी देखकर सेलेक्टर्स को अंदाजा हुआ होगा कि मैं भी एक बेहतरीन खिलाडी हूँ जो एक फिनिशर का रोल भकुबी निभा सकता है और टीम को जीतने में मदद कर सकता है उम्मीद यही है कि आप बाकी बचे हुए मैचिस में भी मैं ऐसी ही प्रदर्शन कर पाऊं और सेलेक्टर्स को अपने बल्ले से करारा जावाब दे पाऊं ताकि अब आने वाले चैंपियन्स ट्रोफी के लिए सेलेक्टर्स के पास कोई मौका ही ना हो मुझे टीम से बाहर करने का दोस्तो आपकी राय में क्या रिंकू सिह को पर्मिने बाजों को धोते हुए तूफानी शतक जड़ दिया 14 ओवर में लगातार 3 चक्के जमाते हुए सिर्फ 46 गेंदों में उन्होंने अपना शतक जमा दिया हालांकि शतक जड़ने के बाद ही वो आउट हो गए इस शतक में उन्होंने 7 चौके और 8 चक्के जड़े इस शतक के सा च्के लगाने वाले बल्ले बाजी बन गए हैं रोहित ने अब तक 46 चक्के जड़े थे और अभिशेक शर्मा ने इस साल 50 चक्के जड़कर रोहित का रेकॉर्ड तोड़ दिया अभिशेक शर्मा ने अपने दूसरे ही टी टुईस इंटरनेशनल मैच में शतक जड़कर सब पनी अगली 50 सिर्फ 14 गेंदों में पूरी की थी जो सबसे तेज है इस मामले में उन्होंने क्रिस गेल का रेकॉर्ड तोड़ा वही अभिशेक शर्मा पर अब इन दिगजों ने रियक्ट किया है सबसे पहले रोहित शर्मा ने कहा शब्भास अभिशेक शर्मा क्या बैटिंग की है तुमने आज तुमने दिखा दिया कि तुम सिर्फ IPL में नहीं की इंटरनेशनल क्रिकेट में भी ऐसी बल्लेबाजी कर सकते हो वही तुमने आज मेरा रिकॉर्ड थोड़ा उसके लिए बधाई हो एक शर्मा T20 से रिटायर हो गया तो दूसरे शर्मा ने जिम्मेदारी को संभाल लिया गर्व है मुझे तुम पर अभिशेक शर्मा और शतक देखने हैं और ऐसे ही ताबड तोड बल्लेबाजी करते रहो वही दोस्तों क्रिस गेल ने कहा मैंने अभिशेक शर्मा को IPL से देखा है वो जबरदस्त बल्लेबाज है भारत से ऐसा ताबड तोड बल्लेबाजी करने वाला लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज मैंने कई सालों बाद देखा है अभिशेक शर्मा की बल्लेबाजी देख मुझे अपने दिन याद आ गए मज़ा आ गया उसकी बल्लेबाजी देखकर खास करके वो जिस अंदाज में छक्के मारता है वो कमाल था दोस्तों कुछ ऐसे बयान थे दिगजों के अभिशेक शर्मा के शतक पर आप अभिशेक शर्मा की इस बल्लेबाजी को दस में से कितने नमबर दोगे कमेंट जरूर करें